असम के पहाडी जिले कार्भी आंगलोंग में डेंगू ने भयावा रूप ले लिया है डीफू में संक्रमितों की संख्या बढ़कर 400 तक पहुँच चुकी है वही शहर के 14 वाडों में स्थिती खराब है हाला कि स्वास्त विभाग की ओर से इसे काबू में करने के लिए हर संभव उपाई किये जा रहे है स्वास्त विभाग की टीम घर घर जाकर डेंगू के अलक्षन वाले लोगों के बलड टेस्ट कर रही है कल शाम तक टीफू सिविल अस्पताल में 37 मरीज भटी थे कल ही 69 लोग इसकी चपेट में आए स्वास्त विभाग की टीम टीम द्वारा 1532 लोगों के घर जाकर नमूने संग्रह किये गए इनमें 44 लोग बुखार से पिडित पाए गए आपको बता दे कि नवंबर महिने में ही एक तारिक से लेकर 7 तारिक तक राजय में डेंगू के 427 मामली दर्च हुए हैं जिनमें कार्भी आग लोग में सबसे ज़ादा 400 केस पाए गए हैं दूसरे स्थान पर काम रूप मेट्रो है जहां अब तक 11 मामली दर्च हुए है